हेलो एवरीवन, मैं हूं आकांक्षा और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आप लोगों को थंबनेल से समझ आ गया होगा कि इस वीडियो में मैं अपना स्कोर कार्ड शेयर करने वाली हूं। जब UPSSSC PET का एग्ज़ाम हुआ था तो उसके कुछ ही दिन बाद उसकी आंसर की रिलीज़ कर रिलीज़ हुई थी, तो जिसके थ्रू मैंने अपना जो है मैच किया था ओएमआर शीट से। तो मेरे जितने भी मार्क्स आए थे मैंने उस वीडियो में शेयर किए हुए थे, आप लोगों ने देखे होंगे। तो मेरे लगभग जो है मार्क्स जितने भी आए थे, तो क्या उतने ही मार्क्स मेरे एक्चुअल जो रिज़ल्ट है उसमें आया कि नहीं? तो हाँ, लगभग देखिए एक्चुअली हुआ क्या था कि बीच में जो है वो दोबारा आंसर की आई थी, तो मैंने दोबारा जो रिवाइज्ड आंसर की थी वो मैंने चेक नहीं किया था। मैंने सोचा छोड़ो अब जाने तो अब क्या ही मतलब, अब सीधे रिजल्ट आएगा तो ही देखूँगी। तो जो मैंने फर्स्ट जो पहले आंसर की आई थी उसी से मैंने मैच किया था, तो मेरे जितने भी उस टाइम मार्क्स आए थे और लगभग रिजल्ट में भी जो रिजल्ट आया है कल का, तो उसमें भी मेरे लगभग बराबर उतने ही आए हैं मार्क्स, कोई ज़्यादा हेर फेर मतलब ज़्यादा या न तो बहुत ज़्यादा ना तो बहुत कम, ऐसा कुछ भी नहीं था, उसी के लगभग मेरे मार्क्स आए थे। और ये बात सही है कि नॉर्मलाइजेशन में मेरे मार्क्स घट भी गए। अभी मैं आपको अपना रिजल्ट शो करूँगी कितने मार्क्स मेरे आए हैं। तो नॉर्मलाइजेशन में जो है मेरे मार्क्स थोड़े घट भी गए थे, बहुत लोगों के मैंने सुना कि बहुत लोगों के मार्क्स घट भी गए हैं। हालांकि देखिए <clears throat> बहुत ज़्यादा नहीं घटे हैं, बहुत माइनर जैसे एक या दो नंबर या ऐसे ही करके थोड़ा बहुत डिफरेंस हुआ है। जिनके भी बड़े भी हैं अगर मार्क्स तो उनके भी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़े हैं, एक या दो मार्क्स का हेर फेर है। तो बाकी चलिए मैं अपना स्कोर कार्ड शेयर करती हूँ आप लोगों से कि मेरे कितने मार्क्स रहे हैं। तो देखिए ये है मेरा रिज़ल्ट। तो मैं आपको एक्चुअल जो मेरे मार्क्स हैं वो कितने दिखाती हूँ। देखिए जो जो मेरे रॉ मार्क्स हैं वो eighty eighty point two five है और जो मेरा नॉर्मलाइज होके मेरा seventy nine point nine six जो है स्कोर आया है। और percentile की बात करें तो eighty ninety eight point eight eight something है। तो मैं जब अपना आंसर की चेक किया था तो उसमें भी मेरा लगभग सेवेंटी नाइन ही था, रिवाइज्ड में हो सकता है आंसर की में एटी हो गया होगा। तो इतने ही मेरे मार्क्स उसमें भी आए थे। और देखिए इसमें कम भी हो गए मेरे मार्क्स, एटी से घट के सेवेंटी नाइन हो गए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं घटा है, एक मार्क्स एक नंबर से भी कमी का घटा हुआ है। खैर कोई बात नहीं, आप लोगों में अब देखिए जो ये रिज़ल्ट आया है बहुत लोग सोच रहे होंगे कि मेरे मार्क्स इतने हैं तो क्या मैं जो पेट के थ्रू जितनी भी वैकेंसीज आने वाली हूँ आने वाली हैं खासकर लेखपाल की, तो क्या उस, मैं उसके लिए एलिजिबल हूँ कि नहीं, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है इस टाइम में। तो देखिए मुझे श्योर तो नहीं पता कि कौन इसमें एलिजिबल है या नहीं, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकती हूँ कि जो लोग भी सिक्सटी एबव मार्क्स पाए हैं, नॉर्मलाइज की मैं बात कर रही हूँ, जो लोग भी सिक्सटी एबव मार्क्स पाए हैं वो बिल्कुल भी एलिजिबल हैं, एकदम श्योर है एलिजिबल होंगे वो लेखपाल के लिए। उससे नीचे भी हो सकते हैं बट मैं उसके लिए श्योर नहीं हूँ, बट सिक्सटी से एबव जिनके भी मार्क्स हैं वो आप बिल्कुल आप लोग तैयारी शुरू कर सकते हैं अभी से, वो लोग लेखपाल के लिए ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि अभी जो आएगा क्या होता है उसके लिए, उसके लिए तो अब आगे ही पता चलेगा। ये रहे मेरे मार्क्स और आप लोगों के कितने मार्क्स आए आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा। I know मेरी आवाज़ में थोड़ा सा भारीपन होगा क्योंकि मेरी आवाज़ थोड़ी इस टाइम सर्दी जुकाम की वजह से, बट हाँ, और आप लोगों के जितने भी मार्क्स रहे होंगे आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिएगा। So thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।